गेमिंग ऐप क्रिएट कर कर कैसे आप उसको google admob से मोनेटाइज करेंगे, आज मैं आपको बताऊंगा। 200 गेम क्रिएट कर कर आप कैसे अपनी गेमिंग ऐप को google admob से मोनेटाइज कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है जिसका नाम है app creator twenty four dot com. ये बेसिकली एक वेबसाइट है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर अपनी ऐप्स क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको गेमिंग ऐप क्रिएट करना है, video sharing platform app create करना है या किसी भी टाइप की आपको यहाँ पर ऐप क्रिएट करना है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप यहाँ पर कुछ ही क्लिक्स में अपनी ऐप क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने न्यू पेज आएगा जहाँ पर आपको अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल कर देना है, लाइक नेम हुआ, यूज़र नेम हुआ, ईमेल एड्रेस हुआ, पासवर्ड हुआ। देन ईमेल को कंफर्म कर लेना है और इस वेबसाइट के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों, जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। जितनी भी ऐप्स आपने यहाँ पर क्रिएट की होंगी सारी ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो यहीं पर ही आपको अपनी ऐप क्रिएट करना है। तो ऐप क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट ऐप, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको आपकी ऐप की जनरल इन्फॉर्मेशन फिल करने के लिए कहा जाएगा। तो पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है ऐप नेम का, तो आपको यहाँ पर अपनी ऐप नेम डाल देना है। जैसे कि मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं इसका नाम रख दूंगा गेम यो। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसका नेम रख दिया है। तो आप भी अपनी मर्जी के अनुसार यहाँ पर इसका नेम रख सकते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ऐप का आइकन चूज़ करना है। तो सिंपली आप यहाँ पर खुद से अपना आइकन क्रिएट कर सकते हैं जिसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। नहीं तो आपको इनकी गैलरी सेक्शन के ऊपर जाना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे आइकन्स दिखाई देंगे, तो यहाँ से आपको एक आइकन को चूज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ से आपको इंग्लिश को चूज़ कर लेना है, तो उसको मैं चूज़ कर लिया हूँ। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप फोकस ऑन, तो यहाँ पर आपको all states and world wide को चूज़ कर लेना है। अब आपको अपनी ऐप का डिस्क्रिप्शन लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख दूंगा all abouts game, all abouts game, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर लिख दिया है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको आपकी ऐप का स्टाइल चूज़ करने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ से आपको एक स्टाइल को चूज़ कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर ब्लू इसको चूज़ कर लेता हूँ। देन नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे।
अब आपको यहाँ पर ऐप की प्रकार दिखाई देंगी कि आप यहाँ पर किस टाइप की ऐप बनाना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर सोशल मीडिया ऐप बनाना चाहते हैं तो इसके माध्यम से आप यहाँ पर सोशल मीडिया ऐप बना सकते हैं, वीडियो शेयरिंग ऐप बना सकते हैं, वेब ऐप बना सकते हैं, फोरम्स हुआ, वीडियो ऐप हुआ, रेडियो स्टेशन हुआ, क्विजिस हुआ, स्टिकर्स हुआ। जिस भी टाइप की आपको यहाँ पर ऐप क्रिएट करना है आपको उसको चूज़ करना है, कस्टमाइज़ करना है, ऐप यहाँ पर आपकी बनकर रेडी हो जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पर गेमिंग ऐप बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर आऊँगा, क्रिएट एन एमपीटी ऐप, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा गो टू ऐप मैनेजर का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अगेन आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहीं पर ही आपको अपनी गेमिंग ऐप क्रिएट करना है। तो गेमिंग ऐप क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, सेक्शंस इसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट सेक्शन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर बहुत सारे सेक्शंस दिखाई देंगे, तो यहाँ पर आपको आना है, यहाँ से आपको गेम को चूज़ कर लेना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपने गेम्स को ऐड करना है, तो सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे गेम्स दिखाई देंगे, तो यहाँ से आपको एक गेम को चूज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ, ओके, एंड इसके नेम को मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, तो यहाँ पर मेरा गेम ऐड हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, नो इसके ऊपर टिक करना है, नो इसके ऊपर टिक करना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है, देन बैक इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपका गेम यहाँ पर ऐड हो चुका है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर चार से लेकर पाँच गेम्स को ऐड कर देना है। तो मैं क्रिएट सेक्शन इसके ऊपर क्लिक करूँगा, अगेन गेम इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। अगेन आपके सामने सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से मैं इस गेम को ऐड करने वाला हूँ, तो इसको मैं कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं कॉपी एंड पेस्ट करूँगा। देन सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, नो इसको चूज़ करेंगे, नो इसको चूज़ करेंगे, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन बैक इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। एक गेम को और मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ ताकि यहाँ पर मेरी ऐप अच्छी लगे। तो क्रिएट सेक्शन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आएंगे, गेम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से मैं बास्केटबॉल लेजेंड इसको चूज़ कर लेता हूँ, कॉपी इसके ऊपर क्लिक करूँगा, इसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा, नेम यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, नो इसके ऊपर टिक करूँगा, नो इसके ऊपर टिक करूँगा, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमने अपनी ऐप के अंदर तीन गेम्स ऐड कर दिए। अब मुझे अपने ऐप को मोनेटाइज करना है। तो ऐप को मोनेटाइज करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं google admob का। तो सिंपली आपको जाना है google admob के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो सिंपली आपको google admob के ऊपर जाना है, देन यहाँ पर आपको साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन को फिल करना है और google admob के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा।
एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। एंड यहाँ पर आपको होम के ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको अपनी ऐप ऐड करना है। पहला स्टेप आपका यहाँ पर क्या रहेगा कि आपको यहाँ पर अपनी ऐप ऐड करना है। तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है, ऐप्स इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऐड ऐप का ऑप्शन नजर आएगा तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको प्लेटफॉर्म को चूज़ करना है, जैसे कि मैं एंड्रॉइड इसको चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर ही आपसे पूछ रहा है कि आपने अपनी ऐप को ऐप स्टोर पर लिस्ट किया है, तो अभी हम अपनी ऐप क्रिएट कर रहे हैं तो हमने कहीं पर भी इसको लिस्ट नहीं किया है, तो मैं नो इसको चूज़ कर लूँगा। एंड कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको अपनी ऐप का नेम रख देना है, तो यहाँ पर मैं इसका नेम रख देता हूँ। Then add app इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ऐप आपके यहाँ पर ऐड हो जाएगी। Then done इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर अपनी ऐप को ऐड कर लिया है। अब हमें अपनी ऐप के अंदर ऐड यूनिट क्रिएट करना है। तो ऐड यूनिट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, ऐड एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐड यूनिट दिखाई देगी, तो यहाँ से आप सभी की ऐड यूनिट क्रिएट कर लेना है। तो क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी ऐड यूनिट का नेम रख लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर रख देता हूँ गेम यो वन। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसका नेम रख दिया है। यहाँ पर आपको पार्टनर बिडिंग इसको चूज़ कर लेना है, then create ad unit इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, डन इसके ऊपर क्लिक करना है। आपकी ऐड यूनिट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। यहाँ से आपको इसको कॉपी कर लेना है और अपनी ऐप के अंदर इसको ऐड कर देना है। सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर सारी ऐड यूनिट क्रिएट कर लेना है, जैसे कि मैंने आपको बताया। सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपनी ऐड यूनिट क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ से मैं बैनर ऐड को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद मैं अगेन यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ पर आपको एड्स का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको अपनी ऐड यूनिट को ऐड कर देना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, तो अगेन मैं इसके ऊपर क्लिक करने वाला हूँ एंड यहाँ पर आपको ऐड यूनिट ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो पहले ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल रहा है admob ऐड यूनिट आईडी, तो यहाँ पर आपको अपनी ऐड यूनिट आईडी को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर इंटरशियल एड्स इसका ऐड यूनिट क्रिएट करना है, इसके माध्यम से आप यहाँ पर कर सकते हैं और इसका जो भी आपका यहाँ पर ऐड यूनिट बनेगा उसको यहाँ पर यहाँ पर आपको कॉपी एंड पेस्ट करना है। सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर नेटिव एड्स को कॉपी एंड पेस्ट करना है। सारी एड्स को आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, then save इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अपनी ऐप क्रिएट कर लिया है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो सेम इसी तरीके से हमने यहाँ पर क्या कर लिया है, अपनी ऐप को बना लिया है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब आपको अपनी ऐप को डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, डाउनलोड ऐप इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने न्यू पेज आएगा, वहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। ऐप आपके यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। जैसे ही आपकी ऐप यहाँ पर डाउनलोड हो जाए अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अपने ऐप का जो डाउनलोड लिंक है उसको आपको पहले क्लिकेबल बनाना है। तो क्लिकेबल बनाने के लिए आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं गूगल ड्राइव का। उसके माध्यम से आपको अपना जो भी आपने यहाँ पर अपना ए पी के डाउनलोड किया है उसको आपको बना लेना क्लिकेबल। कैसे बनाते हैं ऑलरेडी मैं आपको पिछली वीडियो में बता सकता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी गेमिंग ऐप के लिए एक लैंडिंग पेज क्रिएट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पर लगता है कि आप यहाँ पर उसको सीधे प्रमोट कर सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप उसका लैंडिंग पेज बना सकते हैं। उसकी मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, नहीं तो मैं फ्यूचर में बना दूंगा, जिसको आप देख लेना और इसी के माध्यम से आपको यहाँ पर अपना लैंडिंग पेज बना लेना है। अब आपको अपनी ऐप के ऊपर ट्रैफिक लेके आना है। अब आपको अपनी ऐप के ऊपर ट्रैफिक कैसे लेके आना है उसका भी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो मैं आपके साथ free traffic source share करने वाला हूँ जिसके ऊपर आप अपनी गेमिंग ऐप को प्रमोट कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट का नाम है गेम जोल्ट डॉट कॉम। ये बेसिक वेबसाइट है जिसके ऊपर आप अपने गेम्स को प्रमोट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। सिंपली ईमेल एड्रेस डालना, यूज़र नेम डालना, पासवर्ड डालना, साइन अप इसके ऊपर क्लिक करना, ईमेल एड्रेस को वेरीफाई कर लेना और गेम जोल्ट के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा so what's on your mind का। तो यहाँ पर आपको अपने गेम के अनुसार पोस्ट क्रिएट करना है और यहाँ पर आपको अपना शेयरेबल लिंक जो कि आप गूगल ड्राइव के माध्यम से क्रिएट करेंगे उसको ऐड करना है, देन पोस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना। आप यहाँ पर अपनी ऐप को अपलोड भी कर सकते हैं। तो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्टोर का, तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, ऐड योर गेम इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके माध्यम से आप यहाँ पर अपने गेम को अपलोड कर देना जो कि इनकी फीड में दिखाई देगा। वहाँ से आपके गेम्स के ऊपर डाउनलोड्स आएंगे, बंदे गेम को खेलेंगे, उनके सामने एड्स आएगी और आप यहाँ पर मनी मेक करेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी ऐप क्रिएट कर सकते हैं और ऐप क्रिएट कर कर आप यहाँ पर google admob के माध्यम से अपनी ऐप को मोनेटाइज कर कर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे इसको स्टेप वन से लेकर स्टेप थ्री तक बनाना है, मीन्स इसको आपको अप्लाई करना है, वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।